नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज मैं फिर आपके लिए एक लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूँ। जिन कैंडिडेट ने राजस्थान के अंदर सीटी नहीं दिया है या सीटी दे रखा है, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। ये किस लिए इंपॉर्टेंट है, आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, लास्ट तक मेरे साथ बना रहना पड़ेगा, तभी पता चलेगा कि राजस्थान के अंदर अब सीटी पे क्या फैसला होगा, क्या सीटी नया होगा, जो भर्तियां आ गई उनमें अगर आप एलिजिबल नहीं हो, आपके पास सीटी नहीं है, तो क्या आप उसके लिए एलिजिबल हो सकते हो, इस पे भी पूरी चर्चा करेंगे, तो आप मेरे साथ आखिरी तक बने रहें। जैसे कि आपको पता है, पिछली गवर्नमेंट ने राजस्थान के अंदर क्या किया था, सीटी जो कि हमारा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, सीटी ग्रेजुएशन पे और ट्वेल्थ पे दोनों पे लागू किया था। अब 2023 में तो सीटी हो गया था और भर्तियां 2024 में आनी स्टार्ट होगी। बजट आया था, उसमें बात हुई थी 70,000 पोस्टों की। तो जो पोस्टें आई है 2024 के अंदर, उसका सीटी इसके अंदर ये बोल रहे हैं कि जैसे हॉस्टल वार्डन की है, एलडीसी की है, बहुत सारी वैकेंसी है, उनके अंदर सीटी बोला है। अब सीटी की पात्रता कब तक वैलिड है, पिछला रिजल्ट कब आया था, 2023 अप्रैल में आया था, उस टाइम से वैलिड है। और सरकार ने क्या बोला है, वैलिडिटी कितनी है, 1 ईयर की वैलिडिटी है, एक साल तक ये वैलिड रहेगा सीटी आपका। तो 2024 अप्रैल में ये आपका सीटी क्या है, इनवैलिड होने जा रहा है और आपके पास तो फिर सीटी है ही नहीं। तो जिन बच्चों ने सीटी दिया था और जिनने सीटी नहीं दिया, और जो बच्चे इस बार ट्वेल्थ पास आउट कर रहे हैं, ग्रेजुएशन पास आउट कर रहे हैं, उनके तो सब बराबर हो गए ना, सब एक ही मैदान में आ गए, सब एक रेस के अंदर आ गए, जिनने सीटी दिया है या जिसने सीटी नहीं दिया है। क्योंकि सीटी की वैलिडिटी गवर्नमेंट ने एक साल बोली है और वो अप्रैल 2024 में खत्म हो रही है। अब हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि हमारे जो कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष है लोकराज जी, उन्होंने ट्वीट करके एक जानकारी दी थी। क्या बोला था कि जो 2024 में सीटी होगा वो जुलाई या अगस्त के आसपास होगा, क्योंकि पहले हो नहीं सकता, पहले इलेक्शन है तो पूरा सब कुछ वहीं बिजी रहेगी, प्रशासन व्यवस्था जो भी है राजस्थान की उसमें बिजी रहेगी, जिसमें अपना अप्रैल और मई उसी में ही निकल जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद इलेक्शन होगा जून जुलाई के बाद, उन्होंने जुलाई अगस्त के आसपास सीटी होने का बोला है। फिर कुछ बच्चों ने ऐसे बोला कि आप अगर जो वैकेंसियां निकाल रहे हो 2024 में, इसमें से सीटी हटा दो, क्योंकि हमने तो सीटी दिया ही नहीं, तो हम इसमें कैसे फॉर्म भरेंगे, हम तो वंचित रह रहे हैं ना इस चीज से। तो उन्होंने फिर एक ट्वीट किया था, उसके अंदर क्या बताया कि सीटी के अंदर वैकेंसी जोड़ना या हटाना हमारे हाथ में नहीं है, ये सरकार ने डिसाइड कर रखा है, गवर्नमेंट ने बना रखा है नियम या कानून, उसके अंदर गवर्नमेंट ने डाली थी कि ट्वेल्थ वाले सीटी के अंदर कितनी पोस्टें रहेगी और ग्रेजुएशन वाला सीटी है उसके अंदर कितनी पोस्टें रहेगी। ये गवर्नमेंट ने डिसाइड कर रखा है। उन्होंने बताया कि बोर्ड का क्या काम है। बोर्ड का जो काम है ना, वो सिर्फ इतना काम है कि हमें सीट, हमें एग्जाम कराना है। हमारा काम है सिर्फ सीटी कराना या किसी वैकेंसी का एग्जाम कराना। हमारा काम ये नहीं है कि सीटी के अंदर कौन सी वैकेंसी को रखना है और कौन सी वैकेंसी को सीटी से हटाना है। तो उन्होंने ट्वीट करके ये जवाब दिया। अब देखो क्या होगा, अब इस पे क्या होगा, जो हरियाणा पुलिस में हुआ है वैसा ही मुझे लगता है यहाँ पे होने वाला है। बहुत सारे कैंडिडेट क्या है, कोर्ट चले जाएंगे, रिट लगा देंगे, भर्ती कोर्ट में ले जाएंगे, बोलेगी हम तो इसके लिए एलिजिबल है, अगर ट्वेल्थ मांग रहे हैं तो भी एलिजिबल है, अगर ग्रेजुएशन मांग रहे हैं तो भी हम इसके लिए एलिजिबल है, इसमें हमारी क्या गलती है, अगर सरकार या बोर्ड इस पे सीटी नहीं करा पा रहा तो हम कहाँ जाएं, हम तो एलिजिबल है फॉर्म भरने के लिए, गवर्नमेंट या बोर्ड टाइम से सीटी नहीं करा पाया तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। तो ये उनकी बात सही है। अब देख तो देखते हैं क्या होता है इन आने वाली भर्तियों में, क्या ये सीटी की को एक्सटेंड किया जाता है कि अप्रैल से जुलाई अगस्त तक एक्सटेंड कर देते हैं इसकी वैलिडिटी को, पात्रता को, तो फिर पुराने जो बच्चे सीटी नहीं दिए, जो पास आउट हो रहे हैं इस बार, उनका क्या होगा, उनके साथ तो अन्याय हो रहा है ये चीज। तो ये चीज थोड़ी देखने वाली बात है, सोचने वाली बात है। अब देखते हैं कि नया सीटी कब हो रहा है, या सीटी को हटा रहे हैं इन भर्तियों से, या सीटी को साथ ही रख रहे हैं। और कोई जैसे ही अपडेट आएगी तो मैं आपको अलग से वीडियो बना के इन्फॉर्म करूंगा। तो इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिन कैंडिडेट ने सीटी नहीं दिया या जो कैंडिडेट पिछले साल या इस बार पास आउट हो रहे हैं, उनको सीटी का बारे में कुछ था कि हमने सीटी नहीं दिया हमारा क्या होगा, तो उनके पास ये वीडियो शेयर कर दे, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।
पार्ट ए में रखा गया।